हाय एवरीवन, फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, ये रहा अखबार नव भारत का, ठीक है। इसी अखबार के माध्यम से हम लोग जानेंगे इन सभी क्राइटेरिया के बारे में, इसलिए वीडियो को पूरा आपको देखना है, ठीक है, लास्ट तक देखना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, थोड़ा सा समझाने का प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले देखेंगे ज़रूरी दस्तावेज, इसकी योग्यता, राशि कैसे मिलेगी, राशि चेक में या फिर अकाउंट में, फॉर्म कब भरना है और कहाँ भरना है, ऑनलाइन फिर ऑफलाइन, इन सभी बातों को आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं बेरोजगारी भत्ता कितना मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता 2023 का शुभारंभ राज्य सरकार द्वारा बेरोजगार युवाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए किया गया है। इसके तहत आपको राज्य के लिए शिक्षित बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता के रूप में आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत आपको पच्चीस सौ रुपये, ठीक है, आपको पच्चीस सौ रुपये दिया जाएगा हर महीने, और ये आपको लगातार दो वर्ष तक आपको दिया जाएगा पच्चीस सौ रुपये हर महीने। अगर इसके योग्यता के बारे में देखें तो बारहवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। ये एक अप्रैल से लागू हो गई ये योजना। इसके साथ ही आपको बारहवीं पास होने के बाद आपको rojgar panjiyan की अवधि दो वर्ष पूर्ण होनी चाहिए, ठीक है। आपका रोजगार जो पंजीयन होता है वो जीवित होना चाहिए और दो वर्ष पुराना होना चाहिए। इसके साथ ही परिवार का कोई भी सदस्य सरकारी नौकरी या फिर प्राइवेट नौकरी नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही साथ पाँच एकड़ से कम ज़मीन या फिर पचहत्तर क्विंटल से कम धान की बिक्री होनी चाहिए। परिवार का वार्षिक आय एक लाख से कम होना चाहिए। इसके बाद देखेंगे डॉक्यूमेंट, ठीक है, आवश्यक दस्तावेज जो आपके पास होना अनिवार्य है। सबसे पहले आपके पास होना चाहिए आय प्रमाण पत्र, अभी फ़िलहाल वर्तमान का। उसके बाद बारहवीं कक्षा का अंक सूची का फोटोकॉपी, जीवित rojgar panjiyan प्रमाण पत्र, छत्तीसगढ़ का निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, आधार कार्ड, निर्धारित आवेदन प्रारूप, ठीक है। आवेदन आपको कैसे करना है, यदि आप शहर से हैं तो आपको नगर पंचायत कार्यालय में जाकर जमा करना होगा। यदि आप गांव से हैं तो आपको जनपद पंचायत कार्यालय में अपना दस्तावेज सहित आवेदन आपको जमा करना होगा। उसके बाद बेरोजगारी भत्ता स्वीकृति होने के बाद आपको एक नोटिस मिलेगा जिसमें लिखा रहेगा कि आपके द्वारा छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता प्राप्त करने हेतु आवेदन फॉर्म भरा गया था, जिसमें आपके आवेदन स्वीकार कर ली गई है और आपको एक वर्ष की कुल राशि तीस हज़ार रुपये चेक आपको कार्यालय जनपद या फिर नगर निगम में उपस्थित होकर आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार कुछ महीने के बाद आपको द्वितीय चेक लेने के लिए कुछ नोटिस मिलेगा, जिसमें द्वितीय वर्ष की राशि तीस हज़ार रुपये की होगी, जिसका आप चेक कार्यालय, जनपद या फिर नगर निगम में उपस्थित होकर प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, ध्यान रहे आपको चेक लेने के लिए जो नोटिस प्राप्त होगा उसमें आपको संबंधित सरपंच या फिर पार्षद का हस्ताक्षर एवं उसके अलावा दो गवाहों का भी हस्ताक्षर उसमें लगेगा। तो दोस्तों आज का था ये छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।